सो हेगाइस वेलकम बैक चु माई न्यू वीडियो आज की वीडियो में मैं मातारानी की एक छोटी सी पेंटिंग बनाओंगी जिसमें मातारानी की बच्पन की एक मासुम सा एक लुक होगा और हम यहाँ पे पहले से आॉट लाइनींग करके रखाता तो वो आॉट लाइनींग को हलका करके इरेस कर लेंगे इरेस करने के बाद फिर जाके स्टार्ट करेंगे कलर पेंसिल से ड्रोईंग सबने यहांपे पहले आइस को ड्वाइंग करने के लिए पहले ब्राउट कलर का यूज किया है ब्राउन के बाद तार्ट ब्राउन फिर जा के ब्लाक किलर का यूज किया है अगर आप ऐसे step by step करने लगोगे फिर आपका eyes realistic जैसा look आएगा यहाँ पे जो forehead है वहाँ पे भी हमने पहले yellow color का use किया है फिर जाके red, red के बाद फिर जाके orange भी use किया है जिदर जो color है absorb करके अगर हम बनाई तो हमारा जो photo है वो realistic जैसा दिखता है इसलिए हमेशा color को absorb करना चाहिए फिर जाके बनाना चाहिए कि कहीं बार देखा गया है कि जादा तर लोगों को यह problem हो दी skin color देने में तो skin color में जादा तर यूज होता है light yellow red orange फिर जाके brown color black color जो dark area light area में yellow color use होता है मैंने जितना भी color किया मतलब बोला है यह जादा तर यूज होता है skin tone के लिए तो आफ फोटो को zoom कीजिए जूं करने के बाद absorb कीजिए कि किधर कौन सा color आ रही है या फिर दूसरा color भी आ सकता है श्रिप आपको color को पहचानना होता है और वही सबसे ज्यादा मुश्किल काम होती है तो मेरे हिसाब से zoom कीजिए और अपने समझ के हिसाब से बनाती चाहिए अब प्रैक्टिस करते चाहिए फिर आपका भी realistic होने लगेगा फिर इधर देखे हमने हीर पे तो पहले ब्राउन color यूज किया है तो उसको ज़्यादा प्रेश्य देंगे यूज किया है इसलिए जो वाइड पोर्षन होता है जादा तर हैर्स में दिखता है वो इरेज नहीं होता, इसलिए कभी भी उस पोर्शन को दिखाने के लिए हम ब्लेड से स्क्राच करते हैं, ब्लेड से स्क्राच करने के बाद वो अच्छे तरह से दिखता है और रियलिस्टिक वाला लुक आता है, तो अब भी अगर कई बेबी हाइलाइट करना चाहती हो तो ब् ब्लर था फोटो में, फिर में एजस किया, एजस करके देखा कि कैसा है, तो जोल्री जो फोटो में जैसा दिख रहा था, तो उससे थोड़ा मेंने डिफरेंड बनाया, उसका लुक अच्छा दिखे इसलिए, वरना उसमें तो कुछ भी नहीं दिखा था, फिर या पे हमने जो मातरानी की जो ब्लाव से वापे भी वही से मेथाड यूस किया, देखिए, हमने ब्राउन कलर का यूस किया है, बहुत प्रेशर से, फिर उसमें स्क्राइच करके डिजाइन दिया है, तो कितना अच्छा दिख रहा है, फिनिशिंग आ रही है, तो हर वक्त स्क्राइच क मैं कुछ त्रिशुल बनाया है, त्रिशुल को रियलिस्टिक दिखाने के लिए एलो कलर और प्राउन कलर का यूस किया है, और ऐसे है आप करते चाहिए, तो आपका पेंटिंग भी बहुत सुधार आएगी, और मिस्टिक हर किसी से होता है, मुझसे भी बहुत सादा हुआ इस पेंटिंग में, फिर में मैंने बहतर करने के कोशिश किया है, फाइनल लुक हमारा कुछ ऐसा दिख रहा है, तो आप लोगों को कैसा लगा ये वीडियो कॉमेंट में बताइए, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, तो लाइक, शेर, कमेंट and सब्सक्राइब कर दीजे, और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो, तो मेरे वीडियो को देखते चाहिए, आप भी सिख जाओगे, फिर से मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ, बाब बाई